Drishti IAS के डेली करंट न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। डेली करंट न्यूज में चर्चा का विषय है भारत के दो और समुद्र तटों को Blue Flag Certification. हाल ही में भारत के दो नए समुद्र तटों को प्रतिष्ठित Blue Flag tag से सम्मानित किया गया है। यह है पहला तमिलनाडु का कोवलम तट और दूसरा पुडुचेरी का ईडन तट। Blue Flag समुद्र तटों को दुनिया का सबसे साफ समुद्र तट माना जाता है। बता दें कि Blue Flag एक विश्व स्तरीय मान्यता प्राप्त इको टैग है, जिसे Denmark के फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन संस्था द्वारा जारी किया जाता है। किसी भी तट को यह टैग देने से पहले तैंतीस प्रमुख मानकों पर परखा जाता है, जिसमें कुछ प्रमुख मानक हैं पर्यावरण शिक्षा और सूचना, नहाने के पानी की गुणवत्ता, पर्यावरण प्रबंधन, समुद्र तटों का संरक्षण, सुरक्षा और सेवाएं। भारत में अब तक कुल दस समुद्र तटों को यह टैग दिया जा चुका है। गौरतलब है कि इससे पहले अक्टूबर दो हज़ार बीस में भारत के आठ समुद्री तटों को Blue Flag Certification दिया गया था, जिनमें शामिल हैं गुजरात का शिवराजपुर, दीव का घोघला, कर्नाटक का कासरगोड और पदुबिद्री, केरल का कप्पड, आंध्र प्रदेश का ऋषिकोंडा, ओडिशा का गोल्डन बीच और अंडमान निकोबार का राधानगर। बता दें कि इन आठ समुद्र तटों को पुनः प्रमाणन भी दिया गया है। प्रिय व्यूवर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए Drishti IAS English YouTube channel.